Assalamualaikum dear students, this is Mohamed Naveed Jaffer जी students, हम बात कर रहे हैं आज कल different chapters के guess के उपर या different chapters के minimum content के उपर जो के ज़्यादा important हो सकता है तो बचो अब हमारा एक इंतहाई important chapter, chapter number 3 इसके उपर discussion करेंगे जहां तक बात definitions की है मैं वैसे बता देता हूँ कौन-कौन सी definitions इसमें से आ सकती है सबसे पहले बचो वो आप से अगर मैं jump करके सीधा जाओ definite integrals के उपर definite integrals की definition एक आध दफा वेपर में पूछी जा चुकी है या फिर इसमें से fundamental theorem of calculus के उपर बात होई है कि fundamental theorem of calculus क्या है fundamental theorem of calculus से आगे जब हम move करते हैं तो हमारे पास जो आता है order and degree of the differential equation differential equation क्या होती है यह सारी आपको मेरे lectures में जो है इसका idea मैंने दिया हुआ और mcq series के उपर भी जो मैंने lectures दिये उसमें भी यह सारी बाते में highlight कर देता होता हूँ सो यह कुछ definitions हैं तीन चार जो आपके जहन में होनी चाहिए उसके बाद हम आते है exercises के उपर और exercises के उपर exercise wise जैसे मैंने chapter number two के उपर आप से discussion की इसी तरह हम chapter number three के उपर भी discussion करेंगे और exercise wise में आपको सारी की सारी जो है वो important discussions के साथ जो है वो कर लेता हूँ जी पहले हम बात करते है exercise number three point one के उपर फिर हमारे पास होगी 3.2 exercise फिर 3.3 exercise फिर 3.4 और इसी तरह 3.5, 3.6, 3.7 और फिर finally 3.8 जो ये सारी की सारी exercises है इनके अंदर क्या important क्या unimportant है basically unimportant कुछ भी नहीं होता, sub important है लेकिन just ये है कि हमने at least कि इन बातों को highlight करना है ये बाते हमने देखनी हैं, सुननी हैं, सो बच्चो इनको देखते रहिएगा मैं आपके साथ जो 3.1 में से अगर discuss करूँ, examples भी साथ साथ मैं बताता जाता हूँ आप इस chapter की, क्यूंके examples भी मेरे ख्याल में जो आपको जरूर आनी चाहिए example number बच्चो आप देखेगा, example है page number 123 के उपर ये example आपने जरूर करनी है आप देख लीजेगा, मैंने आपको बता दिया उस example के बारे में मैं अब move करता हूँ, इसकी exercise number 3.1 exercise number 3.1 में बच्चो question number 1 आपने करना है 1 और इसमें जो दूसरा मैं अगर suggest करूँ तो आपने question number 2 में से part number 1 और 4 question number 2 में से part number 1 और 4 को जरूर कीजेगा, फिर question number 3 पे आते हैं और question number 3 में से बच्चो अगर आप कर लें, आप specially one और two ये दो पार्ट तो ये आपके लिए एक enough material है exercise number 3.1 में से अब बच्चो हम बात करते है exercise number 3.2 में से और 3.2 की बात जब हम करते हैं इसकी examples के उपर भी discussion होगी, examples मैं आपको वैसे बताए देता हूँ, so examples भी आप साथ साथ जरूर कीजेगा, जब बच्चो हम 3.2 की examples की बात करते हैं तो specially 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 आप page number 128 निका लिए अपनी book का और उसके उपर जब examples लिखी हुई है तो इन examples में आप देखिएगा एक तो आपकी तीसरी example है, इसको आपने जरूर करना है और तीसरी example के बाद इसकी 7th example और 6 example ये examples आपने जरूर करनी हैं फिर हम exercise की तरफ मूव करेंगे, exercise में बच्चो जो आपको at least at least आना चाहिए वो आपका पहले तो 7th part जो है इसका आपको idea आना चाहिए, 7th part के बाद बच्चो 7th के बाद मैं अगर move करूं तो 7th के बाद ये जो 8, 9 और 10 हैं ये similar type के हैं जो इनको भी जरूर आप touch कीजेगा, 7th से पहले अगर मैं को बात करूं कि तो 6th part भी आप देखें, 6th भी एक अच्छा question है, 6th part और इसका 4th part तो बिल्कुल सिंपल सा है, इसके बाद question number 2 पे आजाते हैं, ये 3-4 parts आपने जरूर उस message देख लेने हैं, अब question number 2 की जाने, बच्चो जब हम move करते हैं, तो question number 2 का second part, number 1 पे, second part के बाद बच्चो आपने इसके 5th part के उपर, जो मेरे point of view से कुछ important है, मैं आपके साथ वो discuss कर रहा हूं, जी इसके बाद आप 9th part पे आएं, 9th part जरूर कीजेगा, और 9th part के बाद बच्चो आपने जो है, इसका part number 12 और इसका part number 13, ये आपने इसमें से जरूर देखने हैं, question number 2 में से, exercise number 3.2 में से, ओ अगर मैं आपको बताऊं कि कोई examples करनी हैं, तो examples आप जरा highlight करते जाएएगा, example number 4 है, page number 132 के उपर, ये example जरूर करें, page number 133 के उपर, example number 5 तो must करें, जरूर करें, उसको किसी भी अंदाज में मत छोड़ियेगा, example number 6, इंतहाई important example है, ये आपने जरूर करनी है, और 6 के बाद example number 8, ये इतनी example जो मैंने आपको बताई, ये examples आपने लाजमी तोर पर डिसकस करनी है, और अब हम आते हैं, आपकी exercise number 3.3 के questions के उपर, बच्चों जब 3.3 की बात करते हैं, तो 3.3 का पहले आप देखिएगा, जो important में मैं आपको बताता हूँ, question number जो है, आपका वो 3 important one question है, 3 के बाद बच्चों, 6 और 7, 6 और 7, ये मेरी नज़र में important सवाल हैं, जो पेपर में कई दफ़ा पहले भी पूछे जा चुके हैं, question number 8, long questions के लिए इंतहाई important सवाल, ये exercise बहुत important है सारी की exercise, और मैंने अपने previous lectures के अंदर ये सारी exercise करवाई भी हुई है, हर सवाल, फिर question number 9 है, ये भी long question में कई दफ़ा पूछा जा चुका है, question number 11 long question में कई दफ़ा पूछा जा चुका है, ये पहले में long की तरफ अगर आ रहा हूं, तो long questions में तो बच्चों, इसके बाद question number 21 or 22, question number 21 or 22, ये सारे के सारे जिनको मैं boxes में बंद कर रहा हूं, ये सारे long questions हैं, अब short की तरफ जब आते हैं तो short questions में यह जो उपर मैंने दो लिखे तीन इसके बाद बच्चो short questions में आप question number 10 देखिएगा और question number 10 के बाद बच्चो आपने 15 और 16 जरूर कर लेना है यह आपके इस exercise के important सवाल आप कह रहे होंगे इसमेंसे maximum questions मेंने बताए बच्चो यह exercise बहुत important है इसमेंसे आपका long भी इंशाला must बनेगा short भी must बनेगा I hope so must इसमेंसे long और short जो है वो पूछे जाएंगे जी बच्चो उसके बाद हम बात करते है exercise number 3.4 की और 3.4 की discussion के अंदर जो बात होगी 3.4 में question number 1 की जानेब जब हम move करते हैं question number 1 3.4 so बच्चो question number 1 3.4 में second part आपका इंतहाई important short question है इसको आप देखिएगा second part के बाद इसका seventh part देखिएगा important one seventh part के बाद बच्चो आप ने इसका 14th question long question के तौर पर आएगा इन्शालला इसको दुरूर देखिएगा long part में और इसके बाद बच्चो आप ने अगर move करना है तो आप जैसे log x का square 19th part है इसका इसमें आप एक एक question में आपको पता है कि बेशमार parts है तो इसको आप बड़े carefully ये करते जाएं और इसके बाद बच्चो मैं 21th part को suggest करूंगा पहले सवाल में से फिर हम आते हैं question number two की जाने में question number two में से बच्चो जो अगर मैं आपको suggest करूं इसमें से तो question number two में से मैं सिरफ suggest करूंगा 8th part जो मेरे point of view से important है और उसके बाद question number five आप three question जो है और four question ये leave कर सकते हैं I think so जो मेरा जहन कहता है उसके बाद question number five की जाने जब बच्चों हम move करते हैं तो इसका part number one आप जरूर कीजएगा part number one के बाद जो है इसका third part जरूर कीजएगा important है सारे simple से सवाल है इसका जो है आप इसके बाद fourth part जरूर कीजएगा fourth part के बाद बच्चों जो इसका six part है और six के बाद इसका finally अगर मैं discuss करता हूं तो six के बाद आपने आना है इसका जो 10th part है और 11th part है ये और इसके साथ एक example भी आपको बताता चलों जो similar इसी type की है ये पेपर में long question आया हुआ पेज नमबर 143 पे example number 10 है बच्चों इसको जरूर करना है अब हम move करते हैं आपके जो next question की जाने और next question की जाने exercise number 3.5 इससे पहले एक example आती है example बच्चों मैं आपको बता रहा हूं example number 5 page number 147 के उपर ये example आपने करनी है और उस example के बाद आपने move करके चले जाना है जी next और next में आप बस पहले दो तीन सवाल इसमें को इतना खास जो है वो parcel fractions हैं किसी भी question को मैं important नहीं कह सकता तो इसको आपने careful देखना है कि इसको किस अंदास से आपने करना है और एक question मैं बताऊंगा question number 15 इस exercise exercise में से उसके अंदर एक technique है उसके अंदर गुर है वो आपने use करना है इसके अंदर और फिर आगे की तरफ मूव करना है जी बचो अब हम बात करेंगे exercise number 3.6 exercise की जानिब जा रहे है 3.6 exercise से पहले page number 159 पे एक example है example number 4 so example number 4 को please बचो मत भूलिएगा example number 4 के बाद अब हम आते है 3.6 exercise के उपर और 3.6 exercise की जब हम बात करते हैं तो exercise के अंदर जो मैं suggest करूंगा वो बच्चो एक तो question number 9 की जानी बाता हूं question number 9 के बाद question 10 ये short questions में पूछे जा सकते हैं 10 के बाद बच्चो जो मुझे लगता है 13 भी आप कीजिए और 13 के बाद अब ये 15 से 3, 4, 5 सवाल ऐसे ह है जो सारे के सारे long question और इंतहाई important सवाल है question number 15, 16, 17, 18 इंस के बारे में मैं आपको specially कहूंगा कि ये आप question number 22 तक 15 to 22 ये सारे आपने करने है 15 to 22 इंशाला तबार को ताला आप देखेंगे एक long question आपको इसमें से आता हुआ जरूर नजर आएगा तो ये इसमें से मेरे मताब important है जो मैंने आपके सारे डिसकस किया इसके बाद बच्चों हम move करते हैं इससे आगे और बात करते है exercise number 3.7 की 3.7 exercise की जहां तक बात की जाए इंतहाई असान वही पहले 3.6 जैसी exercise है इसमें से अगर मैं discuss करूं तो मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि आप जो है short question के लिए question number 1 करें question number 1 question number 3 करें short questions के लिए और फिर आप आजाएं question number 5 to 8 question number 5 to 8 इसके अंदर भी वह एक technique है कि आपने उनकी किस तरह से हाइलाइट करनी है जो limits को और फिर finally question number 13 जो है वो उसको जरूर कीजेगा ये आपकी exercise के कुछ important सवाल है अब हम बात करते है exercise number 3.8 की 3.8 पे बचो जाते हुए मैं अगर आपसे कहूं कि example number 5 करना मत भूलिएगा page number 171 पे example number 5 करें और अब आप आजाए exercise number 3.8 के उपर exercise number 3.8 में बचो अगर मैं first question में बात करूं तो first question के अंदर first और fourth part question number one part number one और four ये आपने जरूर करना है फिर उस के बाद ये questions हैं जो आपके सामने आ रहे हैं short questions में पूछे जा सकते हैं इसमें question number four कीजिए seven कीजिए four और seven के बाद बच्चो जो मैं suggest करूंगा आपको question number 12 कीजिए four seven twelve फिर 13 14 कीजिए 13 और 14 13 और 14 के बाद बच्चो आप 16 पे आए question number 16 और फिर finally बच्चो 18 ये short questions में पूछ question में आ सकता है और फिर बच्चो आप अगर possible हो तो ये 19 20 और बलके 18 2 मैं 20 अगर कैदू 21 तो ये आपने सवाल करने इस exercise में से तो इस तरह ये आपका chapter number 3 था जो कि मैंने maximum इसमें से important आपके साथ discuss किये बच्चो कोशिच ये है कि हर एक में से कुछ important बातें हो जाएं आप minimum जब paper की त्यारी करें तो ये बातें जरूर डिसकस कर लें बाकी जो है इन्शालला तबरकतला आपके वैसे ही concept clear हो जाएंगे सो उमीद है आपको ये सारा का सारा lecture जो है वो understand हुआ होगा इन में से किसी किसम का कोई आप सवाल पूछना चाहें and just solutions मेरे चैनल subscribe करें बेल जाएंटी बजाओं आप आएं सामने और हम करें आपस में बाते हैं तो जिन्दगी रजीत आप पर इसी प्रोग्राम इसी चैनल पर दोबार मुलगा तो कि तब तक लिए जादिए जाला हाफिज असलाम आलेकुम